जिंदल साब जो है जो कि मेंबर ऑफ पार्लिमेंट रह चुके हैं सुप्रीम कोट में लड़े और पहले ये था कि राष्ट्री थ्वच जो है वो केवल जो ऑफिशल आफिसेज हैं वहाँ पर ही फैरा जाएगा लेकिन अब ऐसा हो गया है उनके द्वारा या कोई भी राष् कि वो अपने घरों में राष्टी जच मेरा है उसके कुछ नियम है हमारी जो आजादी की खुशी हम मनाते हैं हम सब लोग मिलके जब भी मुका मिलता है और आज हमको ये मुका मिला कि सिर्फ खुशी की बातना हो है हमारे बेश में कोई भी ऐसी दुखत गतना हुई हो जैस कर एक पॉस लेना चाहिए वो भी बिल्कुल सच है लेकिन यह हमारा कर्तवे है पूरे देश का सब देश्वासियों का कि जिस तरह से भी हो सके हम उस काम में जूटें कि उनकी मदद हो सके आज स्टार टीवी के माधियम से मीडिया के माधियम से आप लोगों के माधियम से आक्टर्स सारी फिल्म इंडुस्री के माधियम से एक अवेरनेस हैं एक कलेक्शन डाइब है कि जो लोग हैं जो अभी भी काम कर रहे हैं हम लोग शायद महां पर जाके काम नहीं कर सकते हैं सब मसूफ हैं कुछ कर रहे हैं लेकि अपने अपने तरीके से छोटा मोटा जो बन पड़े हमें करना चाहिए क्योंकि एक्चुल आजादी का मतलब हुई है कि हम अपने देश की सिर्फ खुशी के वक्त में दुखी वक्ती एक साथ जोटकर आगे बड़ते हैं पयतालिस वर्ष रहा हूं कि एज जब जब देश में दुरगठना हुई है भारती फिल्मेश देश्टी ने एक बहुत की प्रबल और प्रथम कारी किया है इसो किश्त कूरे अब पुम्बई शहर में निकले हैं बसों पे निकले हैं चंदा इकठा किया है और मैं बंबई लोगों को नमस्कार करता हूं, उनों ने इतनी उदारता दिखाई जब जब हम लोग तरखने हैं, जाहे वो धन से हो चाहे वो मटीरियल से हो उनों ने हमेशा हमारी सायता की और आज भी मैं यही दरफास करूँगा अपने देश वासियों पर जितना भी बन सके ओ देन, अप कोटा होता है, क्योंकि हर मेंबर फ़ालमेंट को दिया जाता है अपने चेत्र में काम करने के लिए, उसमें से पचास लाख रुपए जो हैं, ओजया ने अल्रडी समर्पित कर दिया हैं, उतराखंटी. हमारी और से, परिवार के और से 11 लाख रुपए हमने गोजित कर दिय और वो जो मुख्यमंत्री जो एक फंड है उसको हमने गोजित कर दिया उनकी चिठी भी आ गई है। इसी तरह से अगर हम लोग जूट करके धनराशी दें या कुछ भी हो कपड़ा हो कंबल हो कुछ भी है। इस देश की भलाई के लिए इस देश की हित में। और और अ.. यह वोग सित बफोर यू तोदेश यू जाई देश की हित में। और अ.. our we are here supporting the telethon to raise funds for the victims of Uttarakhand and to help rehabilitate the state of Uttarakhand I think this is being more proactive I'd like to see the nation's citizens be more proactive There's a lot that we keep pointing fingers and asking questions of our government which is fair, which is fine, that is our right as citizens but I think we should spend the next year being more proactive and taking initiative by ourselves to do things to help. बुन्दी सही, है तो सही. Whether it's the film industry or the television industry, we all come together under one roof, as one family, to support an unfortunate situation like this. Sometimes it takes a very, very big issue, a very big problem to bring people together, but all said and done, film industry, thank you. I wish I could have done more, but I just graced the stage with my presence with John, which is just lovely to be here and to show support. And my heart goes out to all the families who lost people. Army ने अपना काम किया, volunteers ने अपना काम किया, बहुत सारे प्राइविट लोगों ने अपनी तरफ से महनत किया. I think it's time for the film industry to step onto the plate and do something. We are and we need to do this again and again, we are there for you. लेकि वो प्रेजन के अपीनि लीडर्स हैं, क्योंकि सन 2020 तक हमारी जो जन संक्या की average age होगी वो 29 होगी. So I think हर एक युवा, आज के युग में लीडर है. कोई बंब राश्ना हो, कोई ऐसी बाढ़ना है, जिससे हमारे हिंदुस्तानी के प्राबम होए. आप खुश रहें, अब आज रहें. Thank you.